Hello friend, Priya spicy kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे Patta Gobhi और मच्छी का सब्जी। macchi mundi डाल के Patta Gobhi में आज बनाने वाले हैं। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी बनती है, खाने में उतना ही टेस्टी है। अगर रेसिपी आप लोग को अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, एकदम फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैं कुछ Patta Gobhi ली हूँ, धो के साफ़ कर दी, दो मीडियम साइज़ प्याज बारीक कट कर दी, दो आलू भी ली हूँ, ये सारे मसाला भी ली हूँ। तो चलिए तैयार करते हैं। ये देखिए मैं Patta Gobhi को पहले हम थोड़ा सा साफ कर लेंगे, तो बैठा देंगे गैस में, थोड़ा सा नमक डाल के कवर कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए हम बैठाएंगे, बॉयल कर लेंगे। ये दो से तीन मिनट जब तक हो रहा है सब, तो ये हम मैरिनेट कर देते हैं macchi mundi को। तो हम हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक, हाफ टी स्पून नमक डाल के मच्छी को मैरिनेट कर लेंगे और मैरिनेट करके उसको साइड कर लेंगे। ये हमारा हो गया है तो उसको हम साइड करके रख देते हैं और चेक करते हैं गोभी का क्या हाल है। ये देखिए गोभी हमारा तो ऑलमोस्ट नरम हो चुकी है। तो उसमें हम डालेंगे वन टीस्पून हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हम बाद में इसलिए डालें क्योंकि हम उसको मिक्स करने में प्रॉब्लम होता है, इसलिए बाद में डाल के उसको मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए उसको कवर कर देंगे और थोड़ा सा नरम हो जाएगी, पक जाएगी। तो दो तीन मिनट के बाद हम चेक करेंगे। ये देखिए दो तीन मिनट हमारा ऑलमोस्ट हो चुकी है। गोभी हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो गई है, तो उसको हम छान लेंगे। तो चलिए ये देखिए मैं छान ली हूँ। तो गैस में कढ़ाई बैठा के उसमें Oil डाल देते हैं। तीन चम्मच मैं Oil ली हूँ, तीन से चार चम्मच Oil ली हूँ। उसमें हम पहले मच्छी को फ्राई कर लेंगे। तो macchi mundi जो हम मैरिनेट करके रखे थे उसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो चलिए फटाफट हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए मैं फटाफट फ्राई भी कर रही हूँ। ये हमारा हो गई है ऑलमोस्ट। उसको हम अभी निकाल देते हैं प्लेट में और उसी कढ़ाई में हम आलू को भी फ्राई कर लेंगे। जो आलू हमें छोटे छोटे पीस में कट करके रखे थे तो डाल के उसको भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो ऐसे आलू को भी आप ऐसे गोभी के साथ थोड़ा सा सॉफ्ट होने के लिए भी छोड़ सकते हो, नहीं तो इस तरह से फ्राई करके भी डाल सकते हो। फिलहाल मैं फ्राई करके ही डाल रही हूँ। ये हमारा हो गई है तो निकाल देते हैं।
जो Oil बचा है उसी में और एक चम्मच हम Oil डाल देते हैं थोड़ा सा। ये देखिए, और खड़े मसाले में इलायची और दालचीनी का टुकड़ा, एक सूखा मिर्ची में ली हूँ और एक तेज़पत्ता, सारे को हल्का सा हम फ्राई कर लेंगे। जस्ट हल्का सा हम उसको चला देंगे। ये जब हल्का सा हो जाएगी हमारा मिर्ची तो उसके बाद हम डाल देंगे प्याज। जो प्याज हम बारीक कट करके रखे थे, दो मीडियम साइज़ प्याज है, उसको हम डाल देते हैं और उसको हल्का सा हमको फ्राई करना है, ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, थोड़ा सा सॉफ्ट प्याज हमारा हो जाएगी तब तक उसको हमको फ्राई करना है।
प्याज को एकदम बारीक कट कर दीजिएगा और उसको हल्का सा हम फ्राई कर लेंगे। प्याज हमारा सॉफ्ट हो जाएगी तो हम उसमें मसाला ऐड करेंगे। ये हमारा प्याज देखिए सॉफ्ट हो गई है, लेकिन गोल्डन ज़्यादा नहीं हुआ है। उसके बाद हम डाल देते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट। मैंने दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ली हूँ। अदरक लहसुन का पेस्ट को हमको एक से दो मिनट के लिए पकाना है अच्छी तरह से। मसाला का जो गंध है थोड़ा निकल जाएगी, अच्छी से पक जाएगी, इसलिए एक से दो मिनट इसका अच्छी तरह से उसको पकाएंगे। अगर रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगेगी प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा। मैं न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए ये सारे प्रोसेस एकदम फ्री है। तो चलिए ये हमारे एक से दो मिनट ऑलमोस्ट हो चुकी है। अदरक लहसुन का हमारा जो पेस्ट जो हम डाले थे उसे पक चुकी है। तो मसाला ऐड करते हैं। ये मैं थोड़ा लाल मिर्ची पाउडर ली हूँ, वन टीस्पून होगा और वन टीस्पून हम डाल देंगे जीरा पाउडर और वन टीस्पून हम यूज़ कर रहे हैं धनिया पाउडर। सारे को हल्का सा हम मिक्स कर लेंगे। सारे मसालों को अच्छी तरह से हमको मिक्स करना है। इधर हम हल्दी पाउडर यूज़ नहीं कर रहे हैं क्योंकि पहले से ही हल्दी पाउडर में गोभी में डाल के रखी हूँ, इसलिए हल्दी पाउडर ऐड नहीं करेंगे। थोड़ा सा हम पानी डालेंगे, नहीं तो मसाला है हमारा जो जल जाएगी। थोड़ा सा ही ऐड करेंगे और अच्छी तरह से मसाले के साथ मिक्स करेंगे। एक से दो मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे उसको, मसालों को। मसाला को अच्छे से पकाने के बाद हम उसमें टमाटर ऐड कर लेंगे। एक मीडियम साइज़ का टमाटर ली हूँ, उसको छोटे छोटे पीस में मैं काटती हूँ और उसको डाल देते हैं। डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे। इधर हम नमक की भी यूज़ नहीं करे हैं, पहले से डाले हैं। ये थोड़ा सा मैं Garam masala कूट के ही डाली हूँ, इलायची और लौंग और दालचीनी को ऐसे कूट के ही डाली हूँ। पैकेट वाला Garam masala भी आप यूज़ कर सकते हैं। ऐसे कूट के डालने से उसका खुशबू है जो बहुत ही अच्छी आती है। ये मैं मिक्स कर दी हूँ और उसके बाद हम मच्छी का मुंडी उसमें डाल देते हैं और जो आलू रखे हैं उसको भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मच्छी का मुंडी है जो वैसे ही डालना है, तोड़ना नहीं है, ऐसे ही डाल के उसको मिक्स करते जाएंगे तो टूट जाएगी। ये हमें थोड़ा सा छूट गई थी वीडियो, इसलिए मैं देखा नहीं पाई, I am sorry, but आप इस तरह से डाल के मिक्स कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे ही टूट जाएगी और एक से दो मिनट के लिए अच्छी तरह से उसको पकाना है। उसके बाद जब तक तेल नहीं छूटेगा तब तक उसको अच्छे से पकाना है। और ये सब तो एक से दो मिनट के बाद हम उसमें गोभी को ऐड कर लेंगे। जो Patta Gobhi हम रखे हैं उसको ऐड कर लेते हैं और अच्छे से उस सारे चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं।
ये जो सब्ज़ी है बहुत ही टेस्टी बनती है। आप खाने में भी उतना ही टेस्टी है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कैसा बना आपका रेसिपी। ये देखिए, आप अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद हम कवर कर लेंगे। चार से पाँच मिनट के लिए पकाना है कवर करके। तो अच्छी से हमको मिक्स कर देना है मसाला के साथ। ये हमारा मिक्स हो गई तो कवर कर लेते हैं पाँच मिनट के लिए। ये पाँच मिनट ऑलमोस्ट हो चुकी है तो चेक करते हैं। ये देखिए तेल भी छूट गया है और गोभी है जो हमारा सॉफ्ट हो गई है, उसको भी मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से। ये देखिए ऑलमोस्ट रेडी है तो उसको हम प्लेट में निकाल देते हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब तो मेरे चैनल को ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you for watching.